इसे के साथ एकॉलर है राज सेठी ये जैपुर से हमें कॉल किया है उनसे बातचीत करते हैं सुवागत है कायकरश में सवाल कीजे हालो हालो जी स्वागत है कारेक्रव में सवाल कीजिए ऐसे है मेरे ना क्या मेरे गत्या का रोग है जी मेरे जोडों में दर्द बहुत रहता है और मेरे हाथों की उंगलियां और लेकर नीचे प्यारों साथ बहुत ही मतलब की ऐसे सुन वह हो जाते हैं तेड़े भी हो रहे हैं और मतलब की अधियों में इतना जर्द रहते हैं मुझे पूरी राद नहीं नहीं आती जी आपकी अभी कितनी उमर है और कितने दिन से यह रो नहीं तो कितने दिन से काफी दिन हो वहे हैं और मेरे मतलब की और मेरे हैं प्रसंव होती है अधियों में यह अबton की रहते हैं मैं हात पर रखती है और इतना है ठीक हए देखिए खुश्खबरी तो यह है कि ये रोग आपका ठीक भी हो सकता है अगर आप हमारी बात पर तवज्ज़ दे हमारी बात गोर से सुने चाहे तो लिख ले चाहे तो रिकॉर्ड कर ले जिस तरह से मैं कह रहा हूँ उसी तरह से आप नसका इस्तेमाल करें देखे आप 80 पिलस है और बहुत ही सम्मानिय हैं हमारे लिए अलसी आप जानती होंगी अलसी क्या होती है किचन में भी रखते हैं लोग अलसी एक पाच-छे सो ग्राम अलसी ले लीजे उसको हलका सा भून कर और पॉडर बना ले अब ये तो अलग रखी पाडर है और एक गौन आता है गौन सियाः शाद आप बड़ी उमर वाली हैं तो आपने कभी सुना हो इसके बारे में ये मिलता बहुत मुश्किल से आपके जमाने में असली मिलता हूँ आजकर नकली भी मिल जाता है एक काला गौन जो बहुत ही काम्याब है जोडों के दर्द में गठिया में खास तो पर तो ये सो दो सो ग्राम खरीद लीजे इसको भी रॉमेटल खरीदना है और इसको अलग रखना है पौडर इसका अलग रखना है सुबह नाश्टा करने के बाद एक चम्मच अलसी पौडर ले और ऐसे दो चुटकी में जितना गौन सिया यानि काला गौनदा है ये असली रेना कड़वा होता बहुत ज़्यदा इसको आप खाएं और गरम पानी पीएं दिन में प 10% भी फाइदा एक महीने में हो तो एक साल लगेगा 20% हुआ तो पांच महीने लगेगे लेकिन ये इस रोप के लिए गठिया खास्तर पर इसमें फाइदा होना मुम्किन है एक और दर्शक इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है खुशी जी ने हमें कॉल किया ह है अम्रोहा से खुशी जी स्वागत है सवाल कीजिए हमारा वह हमारा पेट बहुत बर रहा है जी उम्र कितनी है आपकी 14 14 14 जी 14 साल की है चीक बिटा आपको खुब वयायाम करना चाहिए पैदल चलना चाहिए एक घंटा धूप में और भूक ज़्यादे लगती हो तो खाना कम खा लीजे बस जितनी रूटी आप खाते है Can एक जमाने में हम बहुत काना काती थे और जब यह पता चला कि खाने में स्वास्त नहीं है, खाना कम खाने में स्वास्त है, तो आप अगर चार रोटी खाते हैं तो दो कर दीजे और पैदल चलिए दवा मत लीजे आपकी उमर बहुत कम है ग्रोहत की उमर है कोई दवा मत लीजे और आप का हाजमा ठीक रहेगा आप पैदल चलेंगे तो रग रग और जोड जोड मजबूत होगा और खाना है तो फिर फुरूट खाईए और दूप में चलिए पांच बार गरम पानी पीजे अपना आपकी चर्वी और पेट जरुरत के मताबिक आना मुमकिन है एक और दर्शक है संतोष जी है राजदानी दिली से हमें कॉल कर रहे हैं संतोष जी स्वागत है सवाल कीजे और ये समस्या कब से है आपके साथ ये कई साथ से जैसे पिस तैकी फैलिका भी अब्रेशन हुआ था जे खाना हजम ही आता पेट बढ़ता ही जा रहा है और बहुत परिशान है अच्छा देखिए महिलाओं से मैं देखता हूं अपने घरों में भी अपने रिष्टेदारों में भी जो चीज हमें ज्यादा डालनी चाहिए अपने सबजी में वो इतना सा डालते हैं इतनी सी अद्रक डालेंगे बिल्कु इतनी सी और इतना सा ही लहसन डालेंगे कभी आप अपने सालन में सबजी में इतना लहसन और इतना अद्रक डालके देखिए आप को खाना खाते ही हसम हो जाएगा ये जो इतनी सी अद्रक डालते हैं ये गलत है इतनी सारी डालनी चाहिए क्यों इतनी सी डालते है तो हिस्से में कितनी कितनी आई पांच लोगों के लिए खाना बना एतनी से अद्रक इतना सा लेसन इतना डालिए लेसन इतनी अद्रक अच्छा जिन लोगों का पित्ते का उपरेशन हो गया है अगर इतनी अद्रक और लेसन डालेंगे तो ये पित्ते का काम करने लगता है चर्वी बढ़ने नहीं देता चर्वी को निकाल देता है और बहुत अच्छी दवाएं हैं ये अद्रक और लेसन सिर्फ इसे भी आप स्वास रह सकते हैं और अगर घरेली निसका कोई चाहिए तो देखिए बड़ा अच्छा है ये मेथी का दाना लीजे पांच सो ग्राम पॉडर बना लीजे और ये नमक जैतून आता है जैतून का नमक कहते हैं रसायन जैतून या अस्टेक जैतून ये जैतून से उसका रसायन निकाल लेते हैं ये देखने में नमक जैसा और नमकी नहीं होता है सो ग्राम इसमे बला दीजे मेथी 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 दाने मेथी पिर आदे से एक चमश सुबा और शाम खाएं देखें आपका पेट का हर रोग किड्नी का रोग लीवर की परिशानी, लीवर का फैटी होना, आतों में चर्बी होना, आतों में सूजन होना, अजम खराब होना, गैज बनना ये सारी समस्याओं से निजात मिलना मुम्किन है धारी दिली से लता जी हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है आईए जान लेते हैं उनकी परिश्वर्ण के बारे में जी लता जी बताइए हलो, नमस्कार बताएए नमस्कार जी, हमें अतीन साथ से बात करने हैं, हमारे जी होस्वर्ण लाइव को पार्किंसन है अच्छा क्या उमर है, कब से है उनकी 74 उमर है जी, और उनको होगे 7-8 साल जी कितना पूरे शरीर में है क्या हाँ जी, पूरे शरीर, फ्लोवनेस है पूरे शरीर में हाथ नहीं काम से, लेकिन फ्लोवनेस से है ठीके, ठीके हाँ, और वो सिस्नेस है, हाँ जी, हमने आपके वहाँ से जी जी बोलिये वो दवा सही बताई आपको उसका एक बार या दो बार इस्तमाल जरूर करें अगर उनका शरीर एक बार बरदाश्ट कर सकता तो एक कैपसूल इस्तमाल कीजे और दो बार दे सकते हैं तो दो बार देजे और ऐसी खया लखी है अपने पत्ति का आखरी उमर और ऐसी उमर में महिलाएं अगर अपने पत्तियों का ऐसा ही खया लखे कि पत्ति की उमर पत्तियों से थोड़ी बड़ी होती है तो इस उमर में पत्तियों को अपने पत्तियों को समालना चाहिए और मूंकी डाल के बने हुए वेंजन यानि मूंकी डाल भुनीवी आती है मूंकी डाल की खिछली मूंकी डाल खुद एक सबजी बना के देते हैं मूंकी डाल का हल्वा उससे बना के उन्हें खुब खिलाय करिए और ये दवा दीजे आपको फाइदा देखिए 10-5% रह जाए एक और कॉलर है आकरती जी हमें कॉल कर रही है पटना से आकरती जी स्वागत है सवाल कीजे सवाल कीजे अपना मेरे नम घीर चुक्यत है तो उसमें पैर में चोट लग गया था चोट लगने के बाद नस में प्रावलम होता बहुत दर्थ होती है ओमर कितनी है आकरती आपकी चालिस पैर में चोट लग गई थी उसमें काफी तकलीफ होती है आपकी जी आपकी समस्या हल हो सकती है आपकी घर में वेस्टन ट्वालेट ऐसे कुर्सी वाला नहीं हो तो वो लग वाले उसका इस्तेमाल करें तो बगएर दवा के भी ठीक हो सकते हैं और बतोर आप कैप्सुल टी केर सुबा शाम टीफोर टाइगर अगर लें तो बहुत जल्द आपकी समस्या का ठीक होना मुमकिन है प्यल तिवारी जी इस वक्त हमारे साथ जोड़ गए है कानपूर से हमें कॉल किया है तिवारी जी सवाल कीजे नमस्कार जी आजी अधीय अधीय लुक्त प्रॉब्लम हो रही है जी अच्छा दिखिए आपके पास पैनल कॉंपी है हाँ जी याँ है अच्छा मैं बोलता हूँ और आप लिखिए और ये निसका आपने तिवारी जी सब अजीज़ों को पोस्ट कर दीजे ये निसका बहुत कीमती है अजकल मॉबाइल से कुछ लोग अच्छे काम करते हैं कुछ लोग बुरे काम करते हैं हम भी अपने फोन से अपनी फेस्बुक से इन उसका बहचते हैं तो लाखों करोड़ों लोग इसका फायदा उठाते हैं आप भी बहच सकते हैं देखिए धनिया लीजे तीन सो ग्राम धनिया जो आपके घर में किचन में साबूत धनिया हो तो अच्छा या घर में पीसे इसको धनिया तीन सो ग्राम आवला भी सुका मिलता है वो सो ग्राम और मेथी जो हमारे किचन में मेथी दाना होता है मेथी के बीच वो भी सो ग्राम लेकिन गौन मौरिंगा सफेद वाला लेना, लाल वाला नहीं, वो नकली होता है लाल वाला, गौन मौरिंगा सफेद 100 ग्राम, अब इनको पाउडर बना लें, और एक चम्मस सुबा, एक चम्मस शाम, जो शक्स भी खाए, थाइराइड वाला, उसका 6-7 महीने में का खतम होना मुम्किन है, लेकिन वो गोली खाते रहें, जो आप थाइराइड की खाते हैं, उसे एक दम से ना छोड़ें, अगले महीने से आपके डॉक्टर जब आपकी नई रिपोर्ट देखेंगे, और आप भी देखें, परानी रिपोर्ट और नई रिपोर्ट, तो हाजिब होगा, कि आपका डॉक्टर ने कहा कि आपका थाइराइड काम होने लगा, इसलिए मैं थाइराइड की गोली की प्रोटेंसी कम कर रहा हूँ, ये डॉक्टर कहेगा एक दो महीने में, और 4-6-8 महीने में आपको थाइराइड से निजाद मिल सकती है, जितना पहला पहला दीजे इस निसके को पहले खुद यूज कीजे पिर सब को बता दिये थायराइड बहुत हो रहा है महिलाओं को बहुत हो रहा है ये डायबिटीज की तरह एक बीमारी है इसको कंट्रोल करिए अपने खांदान में अपने गाउं में सब को बताईए अगर आपको फायद हो फैजाबाद से गौरी जी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गई है गौरी जी आप अपना सवाल कर सकती है जी नमस्कार जी नमस्कार जी जी मैं तरसे भी नमस्की करना चाहिए हूं जी गौरी बताईए तर मेरे तो चेरे पर जाईया हो गई है जी और हाँ सर उसके अरा मुझे एक प्राब्लम और है जैसे मेरी एक दवा चल रही है लंक्स में थोड़ा इंफेक्ष्टन था तो उसकी ततर चल रही है लंक्स की तूचना अब रही थी हो तौर की नदी में पत्तर सलबादी की लंक्स में थोड़ा इंफेक्ष्टन है उसकी यही लेते हैं और सांस खतम तो आत्मी खतम तो लंग्स की मजबूती के लिए सब को दवा देनी चाहिए और लंग्स को पूरी तरह फूलना चाहिए उनाब अलसी और लिसोड़ा उनाब अलसी लिसोड़ा सो सो गिराम और 30 ग्राम पीपने जो हमारे गरम मसालों में पाई जाती हैं इनको पाउडर बनाएं और एक चमश सुबा ज़रू खाया करें ज़्यादा प्रावलम है तो शाम को भी ले सकते हैं खाली पेट सुबा रात को सोते समय गरम पानी से लिया करें और मैं तो आपको मशवरा लक्स बहुत मजबूत रहते हैं जिसम में बड़ी ताकत रहती है करंट सा रहता है तो यह इस्तमाल करें आपको लक्स भी ठीक होना मुम्किन है